दोहजार उनीस को सुल्तानपूर लोदी से यातरा स्टार्ट की थी पहली उदासी के रास्ते के ठूप और दूसरी उदासी भी मैंने किया है उदेश यही था कि नानक जी जिस रास्ते पे अपने टाइम पे चले थे उस रास्ते को पैदल मैं चल के कवर करूँ और जितना कुछ सीख सकूँ जितना कुछ बटोर सकूँ वो एक उदेश था और दूसरा उदेश था भुकमरी को मिटाने का यह करीब साड़े पांच महिने का यात्राद है पैदल मैं 5000 किलोमेटर मैंने किया है अल्मोस्ट इंडिया के सारे जगह मैंने घुमा है सारे राजियों में घुमा है गया हो और इतिहासिक गुरुद्वारे तो बहुत सारे हैं सुल्तानपूर लोधी में ही बेवे नानिकी का गुरुद्वारा है फिर गौगट लुधियाना हो गया फिर आपको पेवा हो गया कुरुछित्रा हो गया दिल्ली का मजिनु का टिल पानी प्याओ हो गया फिर आगे यूपी में कुछ इतिहासिक गुरुद्वारे थे पत्ना साइब हो गया मालदा का गुरुद्वारा बंगाल में इतिहासिक है आसाम में धूबरी इतिहासिक गुरुद्वारा है फिर कलकत्ता का गुरुद्वारा हुआ फिर पूरी का गुर पीर हुजूर्साहाब वहां पे गया में, फिर बिदर करनाटक में बिदर की बहुत इतिहांसिक गुरुदवारा हैं। आगे और नीचे जाके रामेश्वरम पुरा साउथ इंडिया में पहुत ही इतिहासिक गुरुद्वारा बन रखा है। फिर उपर आए तो महारास्टा में भी कुछ इतिहासिक गुरुद्वारे हैं। फिर आगे गुजरात में भरूच, भरूच का गुरुद्वारा इतिहासिक है, फिर आपको यहाँ पर लखपत का गुरुद्वारा बहुत इतिहासिक है. मुझे लगता है कि अब मेरा उदेश और इसके कारण और बढ़ गया है मुझे और जानकारी लेनी है और सिख्षा लेनी है और और कुछ समझना है तो एक तरह से तो मैं समझता हूँ कि पहली उदासी का जो भी था उसे मैंने काफी कुछ सिखा अब इस चीज को मुझे आगे काम करना है और ज्यादा कुछ सिखना है और समझना है मेरा यही था कि मेरे तरफ से अपने कंट्रूबेशन के लिए मैं इस रास्ते पे चलूँ यह तो मैंने 500 का यह तो मैंने कर लिया है आगे मैं और गुरू परब के टाइम में यहां आऊंगा और देखूंगा और समझूंगा और जो भी अपने तरफ से अपने टाइम निकाल के कुछ कर सकता हूं उसके लिए जरूर करूंगा